इसके लिए हमने एक स्मार्ट ओफिस को दिखाने के लिए इसके लिए हमने एक एंटिटी ही है और एंटिटी हमने यहाँ पे बैंक को शोग करवाया है ओफिस कनेक्टिविटी इसमें हमारा मेन पर्पस है हमारा कमसेप्ट है इसमें हमने स्मार्ट ओफिस है जिसमें यह ओफिस है और ओफिस में हमने कुछ उजर्स लिए मैं और आयोटी डिवाइसे लिए है आयोटी में हमने पास वेबकेम है लेडी है फैन है एसी है इन सभी आ स्मार्ट पूल लिया है आज आयोटी मोनीटर को चेक करने के लिए अगर आपको यहां पर आयोटी मोनीटर में जाके अगर वो आईप इड्रस की रिका है तो आपको दिखाना है आपको यहां पर आपको यहां पर आपको यहां पर इसके लिए हमने अगें सेम नेट्वर्क लिया है नेट्वर्किंग डिवाइसे और आयोटी डिवाइसे आयोटी डिवाइसे आयोटी डिवाइसे में हमारे पास लेटी है उसका हमने डोगल बटन से ओन याउप कर सकते हैं पर आयोटी आयोटी मोनीटर के लिए हमारे पास यहां पर स्मार्टपों है प्रांच सेम लिया सब्सक्राइब पांच ब्रांच ब्रांच है यहां पर तब्रांच है AC, PAN, LED, VACAM, and PCs This is the fourth branch यह हमारी fourth branch है Door है, PCS है, LED है, PAN है, AC है And this is the last branch, fifth branch है हमारी यह हमारा यहां पर fifth branch का structure है Routers पर चेक करने के लिए आप router पर जाके अले लिखेंगे Enable, Enable लिखेंगे बाद हम लिखेंगे Show Run Show Run करके आप सारी router की information चेक कर सकते हुए यह router का हमने क्या इंटिग्रेशन की है नएक कि हमने Fast Ethernet के हमने 50.1 configure किया है Serial पर 80.2, Serial 3 पर 90.1, Routing के लिए हमने Dynamic Routing यूश किया है उसके लिए हमने Rift Router को यूश किया है सभी router पर आपको same routing मिलेगी Rift Routing मिलेगी Logical View में इस तरह से आप दिखा सकते हो आप दिखा सकते हो थी Home Gateway के साथ सारे devices connected है यहाँ पर यह सारे wirelessly connected है Home Gateway को हमने Switch के साथ connect किया है Switch के साथ हमारे PCs connected है और Switch का धर router से connected है यह वना router हमारा आगे next branch के router से connected है उस router से Switch connected है Switch से Home Gateway से connected है Home Gateway से बागी सारे devices connected है So this is all about the project Thank you 1 2 1 झाल झाल